हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आशागरतों सभी अच्छी हैं और सुरक्षित हैं तो एक मैंने प्रोजेक्ट बनाया रेविट आर्गिटेक्चर पर आज मैं उसी प्रोजेक्ट के बारे में बात करूंगा तो आप स्क्रीन पर देख पारे हो यह हमने एक प्रोजेक्ट यहाँ पर क्रियेट किया है और यह प्रोजेक्ट अवेलबल है मेरी एप पे वहाँ पर आपको क्या क्या चीज़े प्रोजेक्ट की जाएंगी वहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका जो AutoCAD की फाइल है वो आपको वहाँ पर प्रवाइड की जाएंगी सब बताया जाएगा कि AutoCAD की फाइल को बनाने के बाद कैसे आपने प्लैन को ओरिजन पर रखेंगी कैसे फिर Revit में जाके आप इस प्लैन को इंपोर्ट करेंगे इंपोर्ट करने के बाद कैसे आप इसे 3D में करेंगे पूरी डिजाइनिंग कैसे करेंगे पूरा फोकस हमारा exterior डिजाइनिंग पर है यह आप देख पार हो यहाँ पर पूरा लैंड्सकेपिंग कैसे होगी जो आपको बताया जाएगा फिर उसका रेंडर कैसे निकालना है यह एक नॉर्मल रेंडर है जो रेविट पे निकाला गया है वो कैसे किया जाता है इसके साथ आपको इसके टेक्शर फाइल आपको वहाँ पर प्रवाइड होंगी और आप यहाँ पर देख पा रहे हैं उस अगर आप चाहते हो चाहते हो कि इस प्लान को लिए पे लजाकि उसका रेंडर करके दिखाएं लगा के दिखाएं तो आप कमेंट सेक्षिन में बता सकते हो तो मैं इसके लिए भी आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा अगर आपको यह project completely देखना है तो अभी आप मेरे चैनल पे जाएं प्ले स्टोर से दिपक वर्मा एप के नाम से आप उसे डाउनलोड करें आप रेविट कोर्स पे जाएं और वहां पे project 3 के नाम से आपको वहां पे मिलेगा और future में और भी इस टाइब के project आते रहेंगे और मैं एक regular basis पे projects को upload करता रहूंगा वहां पे भी और YouTube पे भी मैं करूंगा obviously but app पे अगर आप अभी इसी project को देखना चाहते तो complete video है आप वहां पे जाके देख सकते हैं थैंकि सो मस दोस्तों